नमस्कार दोस्तों, रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन द्वारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट किया गया, जहां पर दो नए nuclear powered icebreaker ऊपर Arctic ओशन के अंदर चलाने के लिए इनॉग्रेट किए गए, लॉन्च किए गए। इन दोनों के अंदर एक का नाम है यकूतिया जो थोड़ा सा छोटा है, और दूसरे का नाम है रोजिया जो अभी तक का सबसे बड़ा और सबसे पावरफुल आइस ब्रेकर माना जा रहा है। रशिया के पास में पहले ही Arctic ओशन के अंदर चलाने के लिए आर्कटिका और Sibir करके आइस ब्रेकर है, और चकुतिया करके आइस ब्रेकर जो है वो आने वाले समय के अंदर रशिया जो है वो इनॉग्रेट करेगा। रशिया ने यह भी कहा है कि 2030 तक लगभग 13 आइस ब्रेकर Arctic ओशन के अंदर रशिया चलाएगा, जिसके अंदर से 9 आइस ब्रेकर जो होंगे वो न्यूक्लियर पावर्ड होंगे। रशिया क्यों ये आइस ब्रेकर लगातार Arctic ओशन के अंदर बढ़ा रहा है, इसकी वजह से जियोपॉलिटिक्स के अंदर कौन से बड़े डेवलपमेंट होने वाले हैं, उन सारी चीजों को मैं shubhendra singh chouhan आप लोगों के साथ में सेशन के अंदर डिस्कस करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ मेरे साथ टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो, क्लास की अपडेट पीपीटी पीडीएफ आपको यहाँ मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों रोज सुबह 8 बजे द हिंदू एनालिसिस की क्लास मेरे द्वारा pathfinder चैनल के ऊपर लाइव ली जाती है। कोशिश क्या करो कि इस क्लास के अंदर मेरे साथ में लाइव जुड़ो। और अगर आप लोग को Unacademy का Subscription लेना है तो आप लोग कोड यूज कर सकते हो एस आर सी टेन, जिसके बाद में आपको अभी बेस्ट ऑफर जो है मिलने वाले हैं। अब सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि यार ये आइस ब्रेकर होता क्या। एक बार इस इमेज को बहुत ध्यान से देखो। इस इमेज के अंदर आप क्लियरली देख पा रहे हो कि एक जहाज जो है वो पानी के ऊपर चल रहा है, पर अगर यहाँ पर पानी नहीं होता और यहाँ पे बर्फ होती तो क्या होता, तो क्या ये जहाज चल पाता? नहीं। अब अगर आप रशिया का ये वाला क्षेत्र देखो, यहां पर क्या है, ये पूरा बर्फीला रीजन है, ऊपर Arctic सी, ये यहां पर पूरी बर्फ ही बर्फ है। तो क्या यहां पर इस तरीके के जहाज चल पाएंगे? नहीं चल पाएंगे। तो मेरे को क्या चाहिए, एक ऐसा जहाज जो कि बर्फ के ऊपर चल पाए इस तरीके से। और ऐसे ही जहाज को मैं क्या कहता हूं, ऐसे ही जहाज को मैं कहता हूं आइस ब्रेकर है। रशिया ने आइस ब्रेकर जो है इस कारण से लॉन्च किया और रशिया जो है वो लगातार आइस ब्रेकर जो है वो Arctic सी के अंदर बढ़ा रहा है। पर अभी क्यों बढ़ा रहा है, अब सवाल ये आ रहा होगा आपके मन में। देखो रिसेंटली क्या हुआ है कि रशिया के ऊपर सैंक्शन लगाए गए रशिया यूक्रेन वॉर के बाद में यूरोपियन यूनियन द्वारा, जिसके बाद रशिया को ये बात क्लियरली समझ में आ रही है कि आने वाले समय में वेस्टर्न देश जो कि उससे ऑयल और नेचुरल गैस खरीदा करते थे वो आने वाले समय में नहीं खरीदेंगे। ऐसी कंडीशन के अंदर रशिया जो ऑयल और नेचुरल गैस बेचने की सोच रहा है वो सोच रहा है इधर India और चाइना को। यहां पर आप देख सकते होगे इस इमेज के अंदर, यहां पर आपको चाइना दिख रहा है, यहां पे आपको India दिख रहा है। अब रशिया के अंदर अगर आप देखोगे ना तो एक बड़े मात्रा के अंदर ऑयल और नेचुरल गैस एलएनजी यमल ग्याडन पेनिनसुला यानी कि ऊपर ये Arctic सी वाले रीजन के अंदर होती है। अब यहां से जो एलएनजी होती थी वो डायरेक्टली रशिया यहां पर ट्रांसफर कर देता था with the help of pipelines. पर चाइना और India के साथ में इस तरीके का कोई इंफ्रास्ट्रक्चर है नहीं। अब रशिया क्या करता है, लैंड के जरिए पहले ऑयल नेचुरल गैस को इधर लेके आता है ब्लैक सी के अंदर, ब्लैक सी से फिर जहाज पकड़ता है, इस तरीके से इसको ट्रांसपोर्ट करता है, ये इधर भारत लेके आता है और फिर आगे चाइना के अंदर, चाइना के अंदर डायरेक्ट इधर से भेज देता है। पर ये जो रास्ता है ये रशिया को काफी लंबा पड़ता है। तो रशिया सोच रहा है कि यार इस रास्ते का फोकस ना करते हुए एक काम क्यों ना ऐसा किया जाए कि जो northern sea route है, इस सी रूट को कहा जाता है northern sea route, इसका प्रयोग किया जाए, ये हमको छोटा पड़ेगा, जिससे लगभग 2 हफ्ते जो है वो बचाए जा सकते हैं अकॉर्डिंग टू द रशिया।
जिसके कारण से रशिया ने northern sea route को रिवाइव करने के लिए रिसेंटली ये दो आइस ब्रेकर लॉन्च किए और आने वाले समय में और भी आइस ब्रेकर जो है वो लॉन्च करने वाला है। इतना ही नहीं दोस्तों, एक और आपको जगह देखने को मिलेगी arctic सी के अंदर ही, arctic ओशन के अंदर ही ऊपर की तरफ, ये कनाडा वाली, ठीक है। यहाँ पर आपको कनाडा नॉर्थ वेस्ट पैसेज दिखेगा, ये कुछ इस तरीके से, ठीक है। इसे अगर आप मैप पे देखोगे तो वो कुछ इस तरीके से दिखेगा। मैंने अभी बताया कि ऊपर नॉर्थ सी के अंदर, northern sea route के अंदर लगातार रशिया अपनी एक्टिविटी बढ़ा रहा है, आइस ब्रेकर जो है वहां पे ज्यादा दिखाई दे रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ नॉर्थ वेस्ट पैसेज जो कि कनाडा के ऊपर है, यहां पर भी लगातार आइस ब्रेकर की प्रेजेंस बढ़ रही है। अभी तक सबसे ज्यादा एक्टिविटी यहां पर दिखाई दे रही है, जहां पर लगभग सत्रह आइस ब्रेकर जो है वो यहां पर दिखाई देने लगे हैं और मेनली ये डेनमार्क के द्वारा चलाए जा रहे हैं, ताकि यूरोप जो है वो इस रास्ते से एशिया से व्यापार कर सके, ईस्ट एशिया से व्यापार कर सके। साथ में अलास्का वगैरह के साथ में व्यापार करने के लिए भी ये यूरोप के लिए काफी ज्यादा इजी है, जिसके कारण से arctic ओशन के अंदर लगातार अब देशों की प्रेजेंस बढ़ रही है, जिसके कारण से कई सारे एक्सपर्ट मान रहे हैं कि पहले अटलांटिक ओशन के अंदर लड़ाई होती थी, फिर इंडो पैसिफिक ओशन डिस्प्यूट में आया, अब आने वाला समय जो है वो arctic ओशन के अंदर होगा। क्यों होगा ये? तो वो उसके थोड़े थोड़े स्रोत जो है वो हमको दिखने भी लगे। रिसेंटली आपको देखने को मिला है क्लाइमेट चेंज हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है जिसकी वजह से बर्फ जो है पिघल रही है। आपने एक कॉन्सेप्ट सुना होगा, that is polar amplification. अगर धरती का तापमान बढ़ता है तो पोल का तापमान और ज्यादा बढ़ता है। जैसे धरती का तापमान अगर 1.1 डिग्री सेल्सियस से बढ़ा तो पोल का तापमान 1.8 डिग्री सेल्सियस से बढ़ जाएगा। ऐसा क्यों होगा? एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपने ज्योग्राफी के सुन, अंदर सुना होगा, that is albedo, यानी कि सूरज की रोशनी को रिफ्लेक्ट करने की ताकत। जितनी ज्यादा सूरज की रोशनी रिफ्लेक्ट होकर धरती से बाहर जाएगी उतना ही धरती का तापमान कम रहेगा। पोल वाले रीजन के अंदर बर्फ होती है, बर्फ सफेद कलर की होती है। सफेद कलर की जो बर्फ होती है वो क्या करती है, सूरज की रोशनी को रिफ्लेक्ट कर देती है, जिसके कारण से पोलर रीजन ठंडा रहता है। पर अगर धरती का तापमान बढ़ रहा है, यानी कि थोड़ा बहुत पोल का तापमान भी बढ़ेगा, पोल जो है वो गर्म होगा, जिसके वजह से उसके अंदर बर्फ जो है पिघलेगी। बर्फ पिघलेगी तो अंदर से पत्थर बाहर आएंगे, वो कैसे होंगे? डार्क कलर के। डार्क कलर के पत्थर अब क्या करेंगे, सूरज की रोशनी को अब्जॉर्ब कर लेंगे, जिसके कारण से अल्बेडो कम हो जाएगा। मतलब जो पोल के अंदर अभी बर्फ के द्वारा सूरज की रोशनी रिफ्लेक्ट हो रही है वो बाद में पत्थरों के द्वारा अब्जॉर्ब होने लगेगी, जिसके कारण से पोल का तापमान और तेजी से बढ़ता हुआ दिखने लगेगा। इसी चीज को हम लोग क्या कहते हैं, पोलर एम्प्लीफिकेशन। और पोलर एम्प्लीफिकेशन अगर होगा तो और तेजी से बर्फ जो है वो पिघलेगी arctic ओशन वाले रीजन के अंदर, क्योंकि arctic ओशन खुद ही पोल वाला रीजन है, ये पूरा रीजन पोल वाला है। तो यहाँ पे अगर बर्फ पिघलेगी तो यहाँ पर जहाज चलाना और इजी हो जाएगा, जिसके कारण से नेविगेशन इजी हो जाएगा। इसी कारण से यहाँ पर और ज्यादा नेविगेशन जो है वो लोग ढूंढ रहे हैं। इतना ही नहीं, अभी तक arctic ओशन के आसपास जो नेचुरल रिसोर्स जो मिनरल्स हैं उसे ज्यादा एक्सप्लोर किया नहीं गया। अगर बर्फ पिघलेगी तो यहाँ पर और ज्यादा natural resource, oil, natural gas वगैरह और एक्सप्लोर की जा पाएगी और यहाँ से एक्सपोर्ट की जा पाएगी। वो सारी चीजें जो है वो आने वाले भविष्य में होगी, क्योंकि रिसोर्स है, इस कारण से कॉन्फ्लिक्ट है। इवन ये कॉन्फ्लिक्ट थोड़े थोड़े अभी देखने को मिले।
arctic council करके एक जगह देखने को मिलती है। arctic council के अंदर अधिकतर देशों ने जाने से मना कर दिया है रशिया के कारण। इतना ही नहीं, नाटो देश जो है वो arctic सर्कल के अंदर, arctic ओशन के आसपास अब अपनी मिलिट्री एक्सरसाइज कर रहे हैं। इतना ही नहीं, चाइना ने तो ये तक कह दिया है कि हम लोग एक पोलर सी रूट बनाएंगे, पोलर सिल्क रूट बनाएंगे। रशिया जो है वो अपने यूएसएसआर के समय के जो मिलिट्री थी, जो वहां की पावर थी arctic ओशन के आसपास की, उसको वापस रिवाइव करने लग रहा है। ये अब हम लोगों को वापस से देखने को मिल रहा है, जिसके कारण से आने वाले समय में ऐसा माना जा रहा है कि arctic सी जो है वो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब arctic सी आने वाले समय में इंपॉर्टेंट होने वाला है तो भारत यहाँ क्या कर रहा है? भारत ने 1920 के अंदर arctic ओशन के अंदर अपनी प्रेजेंस बनाना शुरू की थी with the help of Svalbard treaty, जो कि पेरिस के अंदर हुई थी। भारत उन चुनिंदा देशों में से एक है जिसने अपने साइंटिफिक एक्सपेडिशन भेजे हुए हैं arctic सर्कल के अंदर, जिसके अंदर से सबसे पहला एक्सपेडिशन भारत ने 2007 में भेजा था और अभी तक 2022 तक 13 एक्सपेडिशन भारत के द्वारा भेजे जा चुके हैं। इतना ही नहीं, इन साइंटिफिक एक्सपेडिशन के अंदर भारत वहां पर साइंस से रिलेटेड रिसर्च करता है in the field of glaciology, hydrochemistry, microbiology और एटमॉस्फेरिक साइंस। भारत ने अपना एक रिसर्च स्टेशन नॉर्वे के अंदर स्थापित किया है। भारत के और भी कई सारी ऑब्जर्वेटरी वहां पर arctic सर्कल के अंदर देखने को मिलती है। विश्व के अंदर केवल 13 ही ऐसे देश हैं जिनकी ऑब्जर्वेटरी हम लोगों को देखने को मिलती है arctic सर्कल के अंदर, और उसके अंदर भारत भी एक है। इतना ही नहीं दोस्तों, 2013 के अंदर भारत arctic council का ऑब्जर्वर मेंबर बना था और भारत अभी भी arctic council का ऑब्जर्वर मेंबर है। 2019 के अंदर भारत की ऑब्जर्वर मेंबरशिप को बढ़ा के 2024 तक कर दिया गया था, जिसके बाद में भारत ने अपनी arctic policy भी निकाली थी मार्च 2022 के अंदर, जिसके अंदर भारत ने कहा था कि arctic सर्कल के अंदर किस तरीके से क्लाइमेट रिसर्च होगी, एनवायरनमेंट को कैसे मॉनिटर किया जाएगा, मैरीटाइम कोऑपरेशन कैसे किया जाएगा और एनर्जी सिक्योरिटी किस तरीके से मेंटेन की जाएगी। इन सब के ऊपर भारत ने अपनी पॉलिसी के अंदर क्लियर किया था। इस पॉलिसी की जो नोडल एजेंसी है वो है national centre for polar and ocean research, जो आती है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर। तो दोस्तों ये भारत की अभी तक arctic सर्कल की प्लानिंग है और आने वाले समय में arctic सर्कल जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों आप लोगों को लेक्चर कैसा लगा वो आप लोग बिल्कुल से कमेंट करके बता सकते हो। साथ में अगर आप लोग एस आर सी टेन कमेंट करोगे तो मेरे को लगेगा कि लेक्चर बहुत एकदम फाड़ू रहा। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आप लोगों को इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप लोगों को वो S R C ten Telegram group के ऊपर मिल जाएगी। मेरे क्लास की रेगुलर अपडेट भी आपको हमें मिलती रहती है। इसके अलावा Unacademy के ऊपर एक बहुत अच्छा ऑफर चल रहा है, जहां पर अट्ठारह महीने का अगर आप लोग Subscription लेते हो तो आपको फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज तक के डिस्काउंट मिलेंगे। जहां पर पहले जो प्लस का Subscription 18 महीने का सिक्सटी सेवन थाउजेंड का था वो केवल फोर्टी एट थाउजेंड में मिल रहा है। जो नाइन्टी फोर थाउजेंड का आइकनिक का जीएस का Subscription था वो फिफ्टी फाइव में मिल रहा है। कॉम्बो पैक जो है उसके अंदर भी भारी डिस्काउंट जो है वो अभी मिल रहे हैं। आप चालीस से पैंतालीस हजार रुपए अपने बचा सकते हो। तो जाओ सब्सक्राइब करो, एस आर सी टेन कोड का प्रयोग करो, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा personally one on one mentorship मिलेगी और इसी कोड का यूज करने के बाद में आपको ये डिस्काउंट जो है वो अवेल होंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।